नमस्कार साथियों, आपके अपने चैनल Creating mathematicians में आपका स्वागत है। साथियों, आज मैं आपको ग्रेडियंट, Divergence और Curl के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का शॉर्टकट मेथड बताऊंगा, जिनसे कि आप इन क्वेश्चंस को कुछ ही सेकंड में सॉल्व कर लेंगे। साथियों, इनमें से कुछ क्वेश्चंस का ट्रेडिशनल सोल्यूशन भी मैंने प्रीवियस वीडियोस में बताया है। यदि ये क्वेश्चंस जीआईसी मेंस में आते हैं तो आपको इनका पूरा सोल्यूशन ही देना होगा, उसके लिए आप प्रीवियस वीडियोस ही देखें, बट एमसीक्यूज के लिए शॉर्ट मेथड ही आप अप्लाई करें, वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो देखिए, आइए शुरू करते हैं। यहाँ पे पहले मैं कुछ क्वेश्चंस ग्रेडियंट के बताऊंगा शॉर्टकट मेथड से, उसके बाद Divergence और Curl पे आऊंगा। कुछ क्वेश्चंस ये लिखे हैं, मोस्टली क्वेश्चन जो हैं यहाँ पर सब जीआईसी, पीजीटी, टीजीटी में आए हुए क्वेश्चंस हैं। बाकी कुछ क्वेश्चंस और मैं आपको आगे बताऊंगा जो कि यहाँ पर आपको लिखे हुए नहीं दिख रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले ग्रेडियंट के लिए एक रिजल्ट है, आप इसको देखिए, लर्न करना होगा आपको कि gradient of r to the power n या gradient of r to the power n को हम del r to the power n इससे शो करते हैं, equal to n r to the power n minus two into r vector. मैं आपको बता दूं, आर यहाँ पर एक वेक्टर है x i plus y j plus z k, और जो स्मॉल are है वो इस वेक्टर are का मॉडुलस है। वैसे इसकी यहाँ पर शॉर्टकट मेथड में कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है डेल वन बाई are. यहाँ पे डॉट या क्रॉस नहीं लिखा है, मीन्स की ये ग्रेडियंट की बात हो रही है, ये इस फॉर्म में लिखा हुआ है। तो डेल वन बाई are, पहले तो हम इस रिजल्ट को यूज कर रहे हैं, फिर यहाँ पर मैं इसको एक दूसरा ही मेथड बताऊंगा जो कि वो भी बहुत शॉर्ट मेथड होगा और इससे अच्छा आपको लगेगा। आप देखिएगा, दोनों ही मेथड से मैं इसको कर रहा हूँ, एक लाइन ही लगेगी, आप जिस भी मेथड से करते हैं। तो हम इसमें यहाँ पे फार्मूला यूज़ करते हैं, तो इसको देखिए, इससे इसको मिलाइए तो ये डेल, अच्छा पहले तो हम इसको ऊपर ले जाते हैं, del r to the power minus one. अब ये इस फॉर्म में आ गया, एन की जगह देखिए यहाँ पर हमारा आ गया माइनस वन, तो बस आप इसमें एन की जगह माइनस वन रख दिए, माइनस वन are की power minus one minus two into r vector. तो इस तरीके से देखिए ये माइनस वन आ जाएगा, ये r to power minus three, इसको अपॉन में ले आएंगे तो ये minus r vector upon r to the power three upon में आ गया, बस इसकी वैल्यू आ गई। यहाँ पे मैंने ऑप्शंस नहीं लिखे हैं, जो भी ऑप्शन आपका सही हो उस पर आप टिक कर सकते हैं। अब इसका दूसरा मेथड देखिए, दूसरा मेथड अगर आपको ये फार्मूला लर्न है तो आप इससे कीजिए, अगर नहीं लर्न है तो भी मैं आपको एक ऐसा मेथड बता रहा हूँ जिससे कि आप इसको सेम इतने ही बड़े में आप सॉल्व कर लेंगे। उसके लिए देखिए करना क्या है, यहाँ पर पहले कुछ बात समझिए कि इसी से मैं एक रिजल्ट निकाल रहा हूँ, आप उसको याद कर लीजिएगा, बहुत छोटा रिजल्ट होगा। हम यहाँ पर आर की जगह, सॉरी एन की जगह अगर हम वन रख दें, मीन्स की डेल आर, इसकी वैल्यू देखिए क्या होगी। पहले तो डेल आर, आर की जगह यहाँ पर सॉरी एन की जगह वन रख लिया हमने यहाँ पर इसमें, तो डेल आर बन गया इक्वल टू, अब देखिए क्या वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर, एन वन हो गया यहाँ पर, ये आर की पावर वन माइनस टू यानी कि आर की पावर माइनस वन, तो ये अपॉन में आर आ जाएगा इंटू वेक्टर are, तो यानी कि वेक्टर आर अपॉन are. आप इस वैल्यू को बस ध्यान रखिए कि del r equal to vector r upon r. आप इस तरह के सारे क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत इजीली कर लेंगे और डिफरेंशिएशन का चेन रूल जो आपने इंटरमीडिएट में पढ़ा है वो यहाँ पर अप्लाई करेंगे, वो आप सबको निश्चित रूप से आता होगा चेन रूल। तो देखिए इसका दूसरा मेथड और करके मैं लिख देता हूँ, इसको हमें डिफरेंशिएट करना है, तो डेल वन बाई are इसको हम x suppose कर लें जैसे कि हम चेन रूल में करते हैं, तो और इसके बाद हम इसको डिफरेंशिएट करना है, मतलब कि कुल मिला के हमें वन अपॉन are का डिफरेंशिएशन करना है। तो देखिएगा इसको भी बहुत अच्छा मेथड है ये। वन अपॉन are का हमने डिफरेंशिएशन कर दिया, ये हो गया हमारा minus one upon r square. देखिए ये डेल ऑपरेटर जो है ये भी जो है वो डिफरेंशियल ऑपरेटर ही है, तो हम यहाँ पर इसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने कर दिया माइनस वन अपॉन are और फिर इंटू हमारा हो जाएगा यहाँ पर डेल आर। अब आप इस बात को समझिए कि ऐसा कैसे हुआ। जैसे कि आप चेन रूल में करते हैं डेल बाई डेल एक्स, अगर आपको del by del x of one by r निकालना है, सिंपल जैसे डिफरेंशिएशन पार्शियल डिफरेंशिएशन की बात करते हैं, तो आप इसका क्या करते हैं, डेल आर सॉरी पहले वन बाई are का करते हैं, वन बाई are का जो है आप लेते हैं minus one upon r square और फिर आर का करते हैं तो del r by del x. तो जैसे वन अपॉन are का आपने minus one upon r square किया, उसके बाद फिर आर का किया del r by del x, तो ये डेल बाई डेल एक्स जो है ये हमारा ऑपरेटर है, डिफरेंशियल ऑपरेटर। सेम यहाँ पर ऐसे ही ये जो डेल है हमारा ये भी डिफरेंशियल ऑपरेटर है, तो जैसे यहाँ पे del r by del x हुआ ऐसे ही यहाँ पे डेल आर हो जाएगा केवल। तो एक बार फिर से आप देखिए और इन क्वेश्चंस को आप देखेंगे तो बहुत आराम से आपको समझ में आ जाएगा। वन अपॉन are का हमने डिफरेंशिएशन कर दिया minus one upon r square, फिर हम आर का करेंगे तो केवल डेल आर हो जाएगा बस। अब इसके बाद यहाँ पर हम इस डेल आर की वैल्यू रख देंगे, तो डेल आर की वैल्यू देखिए हम रखेंगे वेक्टर आर अपॉन are और अपॉन में ये आर स्क्वायर और है, माइनस भी लगा देते हैं तो अपॉन का आर क्यूब आ जाएगा। तो इस तरीके से इसका आंसर आ जाएगा। अब आप नेक्स्ट देखिए, दो तीन क्वेश्चन से आप इस मेथड को डिफरेंशिएशन वाले बहुत इजीली समझ जाएंगे, फार्मूला ना भी लर्न हो तो भी आप कर लेंगे। अब जैसे हमें इसको करना है तो आप ये फार्मूले वाला मेथड जो मैंने दो मेथड बताया आपको, एक बात देखिए ये ढंग से, इस वाले को अब मैं यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसमें कुछ नहीं है, केवल एन की वैल्यू रखेंगे रिजल्ट आ जाएगा। और इस वाले में यहाँ पर डिफरेंशिएशन करना है चेन रूल से, तो मैं अब इसी मेथड से इनको कर रहा हूँ। अगर आपकी प्रैक्टिस होगी तो बहुत ईजिली ऐसे ही यहाँ पर एक आधी लाइन में ये आ जाएगा। तो अब देखिए इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे यहाँ पर हम सबसे पहले डेल मतलब डिफरेंशिएट कर दें हम इसको यहाँ पे आर की पावर माइनस थ्री को, तो देखिए ये माइनस थ्री आगे आ जाएगा और आर की पावर माइनस फोर हो जाएगा, आर की पावर माइनस फोर उसको मैं अपॉन में ले आता हूँ। तो पहले देखिए हमने आर की पावर माइनस थ्री का डिफरेंशिएशन कर दिया। अब हम यहाँ पर इंटू are का डिफरेंशिएशन करेंगे, तो आर का यहाँ पर हम डेल आर लेंगे। बस यही बात आपको समझनी है, क्योंकि डेल भी एक डिफरेंशियल ऑपरेटर है। जैसे डी डी एक्स होता है तो आप डी डी एक्स ऑफ लेते हैं, ऐसे यहाँ पे डेल डिफरेंशियल ऑपरेटर है तो डेल आर हो जाएगा यहाँ पे। और बस अब हम यहाँ पे डेल आर की वैल्यू रख देंगे, माइनस थ्री अपॉन are की पावर फोर हमने रखा रहने दिया, डेल आर की वैल्यू हो गई वेक्टर are upon are. तो इस तरीके से इसकी value minus three vector r upon r की पावर फाइव आ जाएगी। अब ऐसे ही देखिए डेल लॉग are की वैल्यू निकालनी है, मॉड यहाँ पे लगा हो या ना लगा हो फर्क नहीं पड़ता है, मैं अब मॉड को नहीं लेता हूँ। तो सबसे पहले तो देखिए इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, लॉग are का वन अपॉन are हो गया, फिर आर का करिए यानी कि डेल आर हो गया ये। अब डेल आर की बस वैल्यू रख दीजिए वेक्टर आप आर अपॉन are, तो ये हमारा हो जाएगा वेक्टर are upon are, एक आर पहले से है तो अपॉन में आर स्क्वायर आ जाएगा। बस आपका इसका आंसर आ गया। कुछ पाँच छः सेकंड में आप इसको कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं ये G I C P G T T G T इन सब में। निश्चित एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन जी आई सी दो हज़ार पंद्रह में तो ऐसे दो क्वेश्चन आए थे, वो दोनों मैं आपको यहाँ पे अभी बताऊंगा, निश्चित ही आते हैं। अब देखिए डेल एफ आर का करना है, तो डेल एफ आर बस सिस्टम वही कि आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दिए सबसे पहले, तो एफ आर का यहाँ पे एफ डैश आर हो जाएगा, एफ डैश आर, और अब हम आर का करेंगे तो इंटू डेल आर, बस चेन रूल अप्लाई हो रहा है। और डेल आर यहाँ पर जो है हमारा वेक्टर आर बाई are होता है, तो वहाँ वैल्यू रख दीजिए बस, तो ये हमको मिल जाएगा F dash R into vector r upon r. Next question देखिए, del F R into sorry cross r vector. तो डेल एफ आर की पहले आपको वैल्यू निकालनी पड़ेगी, वो आप पीछे एग्जाम्पल में देख चुके हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। मैं सीधे यहाँ पर रख देता हूँ, पहले आप ये काम कर लीजिएगा। तो F dash R dot R upon R, sorry यहाँ पे डॉट नहीं है, ये एफ डैश आर इंटू ये सिंपल मल्टीप्लाई होता है, यहाँ पे डॉट नहीं है। चेन रूल आप जब भी लेते हैं तो पहले एफ आर को डिफरेंशिएट कर दिया, इंटू ये सिंपल हमारा मल्टीप्लिकेशन है, डॉट नहीं है।
और अब यहाँ पे डेल एफ आर की वैल्यू ये आ गई हमारी। अब हम इसका क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे वेक्टर are से। अब हमको यहाँ पर कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखिए आर क्रॉस are ये हमारा जीरो हो जाएगा। हम जानते हैं ए क्रॉस ए या बी क्रॉस बी जो होता है वो जीरो होता है, सेम वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट जीरो होता है, तो इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो अब आप इतने क्वेश्चन से समझ चुके होंगे कि कैसे हम इस टाइप के ग्रेड के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। जनरल मेथड से ये आठ से दस लाइन ले लेते हैं, सात आठ दस लाइन ले लेते हैं, या आप कुछ ही सेकंड्स में इनको सॉल्व कर लेंगे। अब हम आते हैं Divergence के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे। देखिए question number six G I C दो हज़ार पंद्रह में आया है ये। Divergence of r to the power five into vector r equal to a r to the power five आपको ये गिवन है और ए की वैल्यू हमको फाइंड आउट करनी है। तो देखिए इसके लिए अब आपको एक रिजल्ट यहाँ पर Divergence का आपको लर्न होना चाहिए। यहाँ पे divergence of r to the power n into vector r या del dot r to the power n vector r, ये एक ही बात होती है। Divergence मीन्स कि हमको डॉट प्रोडक्ट लेना है, इक्वल टू आपको ये लर्न होना चाहिए बस three plus n into r की पावर एन। ये आर आप देख लीजिए ढंग से कि यहाँ पे एरो नहीं लगा है, मीन्स कि ये मॉडुलस है, जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको बताया था। तो बस अब हमें करना क्या है, यहाँ पे सिर्फ इस वैल्यू को यहाँ पर देखना है। इससे कंपेयर कीजिए आप इसको, एन की जगह फाइव आ गया तो इसकी वैल्यू जो है वो हमारी हो जाएगी divergence of r to the power divergence of r to the power five vector r equal to, यहाँ पे हम रख देंगे, देखिए ये थ्री प्लस एन यानी कि हो जाएगा थ्री प्लस फाइव और r to the power n, r to the power n, तो यहाँ पर हम इसकी वैल्यू रख देंगे r to the power n जो है वो फाइव है तो r to the power five हो जाएगा इक्वल टू ये हमारा a r to the power five दिया गया है, ये हमने रख दिया यहाँ पर। R to the power five देखिए यहाँ पर हमारा कैंसिल हो जाएगा तो एट इक्वल टू ए आ जाएगा। आप समझ पा रहे होंगे यहाँ पे एट इक्वल टू ए यानी कि ए की वैल्यू हमको मिल जाएगी एट। बस इस तरीके से हमारा आंसर आ जाएगा। मैंने यहाँ पे ऑप्शंस नहीं लिखे हैं, बहुत छोटा काम था यहाँ पे, शॉर्ट ट्रिक में ये बहुत ईजिली हुए जा रहे हैं, वरना थोड़ा सा इसमें लेंदी वर्किंग हो जाती है। तो आंसर ए एट आ जाएगा हमारा यहाँ पर। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। देखिए डाइवर्जेंस ऑफ आर कैप हमको निकालना है। ये अभी दो हज़ार इक्कीस में पी जी टी के एग्जाम में आया है। इन क्वेश्चंस का सोल्यूशन मैंने ट्रेडिशनल मेथड से जो सॉल्यूशंस दिए हैं यहाँ पर पी जी टी के पूरे एक सौ पच्चीस क्वेश्चंस के, उसमें मैंने ट्रेडिशनल मेथड से ही इनको सॉल्व किया है। आपको अगर ट्रेडिशनल मेथड इनके चाहिए तो आप उन वीडियोस को देखें। तो यहाँ पर देखिए कि डाइवर्जेंस ऑफ are cap लिखा है, तो पहले जिसका भी डाइवर्जेंस निकालना है उसको हम इससे कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पर डाइवर्जेंस ऑफ are cap जो है इसको देखिए, सबसे पहले तो हम लिख लेंगे divergence of vector r upon mod r। Mod r यहाँ पर आर होगा। आप जानते हैं कि आर कैप या A cap equal to vector A upon mod A होता है, ये इंटरमीडिएट में आपने वेक्टर में पढ़ा होगा। अब इसको हम लिख सकते हैं divergence of one upon r को आर की power minus one into r vector, ये हमने लिख लिया इसको। अब देखिए आप ये इस फॉर्म में आ गया, इस फॉर्म में ये आ गया, यानी कि हमको n की वैल्यू मिल गई। बस हमको इस फॉर्म में इसलिए लिखना है कि n की वैल्यू पता चल जाए और वो यहाँ पर हम रख देंगे। तो n की वैल्यू हमको माइनस वन पता चल गई, तो यहाँ पर जब हम रखेंगे अब तो इसकी वैल्यू देखिए क्या आएगी, यहाँ पर माइनस वन रखेंगे तो थ्री माइनस वन ये हमारा टू आ जाएगा और r की पावर माइनस वन यानी कि वन अपॉन are आ जाएगा। तो ये टू अपॉन are इस तरीके से इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, देखिए divergence of r to power n into vector r equal to zero दिया गया है, तो n की वैल्यू हमको निकालनी है। तो divergence of r to power n into r, सीधे सीधे देखिए ये चीज़ हमको लिखी मिली है, ये या ये एक ही बात है, ये लिखा हुआ है फिलहाल, इसको हम ये लिख सकते हैं और इसकी वैल्यू ये है, तो इसकी वैल्यू सीधे हम रख देंगे three plus n r to power n equal to zero. अब देखिए are to power N हमारा जीरो होगा नहीं, यानी कि थ्री प्लस एन जो है वो जीरो हो जाएगा हमारा, तो इससे हमको एन की वैल्यू मिल जाएगी माइनस थ्री। बस सिर्फ इतना काम यहाँ पे देखिए आपको करना है। ये पी जी टी दो हज़ार सोलह में आया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, if r to power n vector r is solenoidal then n की वैल्यू हमको निकालनी है। तो देखिए यहाँ पर ये जो दिया गया है r to power n vector r जो है सोलेनोइडल है, इसका मतलब है कि इसका डाइवर्जेंस जो है वो जीरो होगा। ये आपने डाइवर्जेंस में पढ़ा होगा, कोई भी वेक्टर जिसका कि डाइवर्जेंस जीरो है वो सोलेनोइडल होता है, तो हम इसका डाइवर्जेंस जीरो ले लेंगे। अब ये पिछला क्वेश्चन बन जाएगा, इसके डाइवर्जेंस की वैल्यू जो है वो हमारी हो जाएगी three plus n r to the power n equal to zero रख देंगे, इससे हमको एन की वैल्यू माइनस थ्री मिल जाएगी। तो सेम लगभग पिछला क्वेश्चन हो गया, बस ये कॉन्सेप्ट एक नया आ गया। क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन देखिए, ये भी यहाँ पर जी आई सी पी जी टी इन सब में आए हुए क्वेश्चन है। इस तरह के जी आई सी में तीन क्वेश्चन दो हज़ार पंद्रह में आए थे, आप इनकी इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं। यहाँ पर अब हमारा डेल स्क्वायर आया है इन क्वेश्चंस में, तो एक रिजल्ट और डेल स्क्वायर के लिए होगा जो आपको ध्यान रखना है। Del square r to power n equal to n n plus one r to power n minus two होता है। इसका एक पेज का सोल्यूशन है, ये मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है।
बट यहाँ पर आप इसको देखिए कि कैसे एक लाइन में आप इसको कर देंगे। तो del square one by r, इसकी वैल्यू हमको निकालनी है, इसको हम आर की पावर माइनस वन लिख लेंगे। अब देखिए ये इस फॉर्म में आ गया, हमको ये पता चल गया कि n की वैल्यू माइनस वन है, बस हम यहाँ पर n की वैल्यू माइनस वन रख देंगे। तो सीधे आपको देखिए दिख रहा होगा, अगर हम यहाँ पर n की वैल्यू माइनस वन रखेंगे तो minus one plus one zero हो जाएगा, बाकी कुछ भी हो, सीधे इसकी ये वैल्यू हमें ज़ीरो मिल जाएगी। बस हो गया हमारा ये क्वेश्चन। आप इन शॉर्टकट जो भी मैं मेथड्स बता रहा हूँ इनका आप समझ पा रहे होंगे इंपॉर्टेंस की यहाँ पर ये आपके लिए कितनी फ़ायदेमंद होंगी। नेक्स्ट आप देखिए यहाँ पर क्वेश्चन, इसमें हमको पहले अंदर इसको सॉल्व करना पड़ेगा, फिर हम यहाँ पे उसका डेल स्क्वायर लेंगे। पहले डाइवर्जेंस यूज़ करेंगे और फिर उसका डेल स्क्वायर इस फार्मूले को यूज़ करेंगे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये देखिए। तो पहले हम यहाँ पे del dot vector r upon r square हम इसको निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम देखिए यहाँ पर डेल डॉट are की power minus two into r vector इसको लिख लेंगे। अब जैसा कि मैंने पीछे क्वेश्चंस में फार्मूला बताया वो आप यूज़ कर लेंगे। यहाँ पर भी देखिए वो आपके सामने लिखा हुआ है divergence of r to power n vector r equal to three plus n r to power n होता है, तो रख दीजिए आप इसकी वैल्यू यहाँ पर। डेल डॉट डॉट मतलब डाइवर्जेंस, ये एक ही बात है। तो हम यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं, थ्री प्लस एन है तो यहाँ पर थ्री, एन की जगह माइनस टू ले लेंगे हम यहाँ पर, और are to power N है तो ये r to power minus two आ जाएगा। तो इस तरीके से ये हमको मिल जाएगा वन अपॉन are square. तो अंदर ये जितना भी बिग ब्रैकेट के अंदर था वो आ गया हमारा ये। अब हम del square one by r square की वैल्यू निकालेंगे। अब हम इस फार्मूले को यूज़ कर लेंगे। पहले हम इस टर्म में लिख लेते हैं इसको, तो ये डेल स्क्वायर are की पावर माइनस टू हो जाएगा। अब हम यहाँ पर इसका फार्मूला लगा देते हैं, एन की जगह देखिए माइनस टू रख देंगे, माइनस टू फिर ब्रैकेट में माइनस टू प्लस वन और आर की power minus two minus two हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए ये हमको मिल जाएगा टू और फिर आर की power minus four upon r की पावर फोर। इस तरीके से ये इसका आंसर आ जाएगा। जो भी ऑप्शन हो वो आप टिक कर दीजिएगा। तो इन क्वेश्चन से आप यहाँ पे डाइवर्जेंस और ग्रेडियंट Curl इनके शॉर्टकट मेथड को बहुत ढंग से क्लियर कर पाए होंगे। अब आप बस इनकी थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लीजिए, आपके एक या दो क्वेश्चन इस तरह के एग्जाम्स में ज़रूर आते हैं। साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही नॉलेजफुल और हेल्पफुल वीडियोस आपको मिलते रहें। धन्यवाद।